Welcome back dear students, and आज हम बात करेंगे file system के बारे में। लास्ट class में हमने डिस्कस किया था कि D B M S क्या होता है और उससे रिलेटेड कुछ basic terminologies like data, information, database, इन सब के बारे में डिस्कस किया था। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा हो तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं उस वीडियो को। क्लियर? तो नेक्स्ट आज हम बात करने वाले हैं file system के बारे में। जब हम डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के बारे में पढ़ते हैं तो हमारे माइंड में क्वेश्चन आता है कि जब D B M S नहीं था तब क्या हुआ करता था सिस्टम हमारे कंप्यूटर्स में, तब कैसे स्टोर होता था डेटा। तो उसका आंसर है तब file system use होता था। File system जो है उसको ऑपरेट करता है ऑपरेटिंग सिस्टम, और file system के थ्रू एक ऑपरेटिंग सिस्टम अपने फाइल्स का ट्रैक मेंटेन करता है कि कौन सी फाइल कहाँ पर रखी हुई है। यहाँ हमने इसकी इंफॉर्मेशन इससे रिलेटेड इसकी डेफिनेशन दी हुई है। A file system is the method and data structure that an operating system uses to keep track of files on a disk or partition. तो जो भी मेमोरी है उसमें फाइल्स कहाँ कहाँ रखी हुई है, किस पार्टीशन पे है, इस रिकॉर्ड को ट्रैक करने के लिए file system use किया जाता है ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा। तो यदि हम इसकी बात करें तो आज भी इसका लाइव एग्जांपल है हमारा computer सिस्टम। जो हमारा डेस्कटॉप होता है, पर्सनल computer, उसके अंदर जनरली क्या करते हैं हम, कोई भी फाइल सेव करते हैं तो हम यूज़ करते हैं file system. जैसे सबसे पहले जब भी आप my computer section में जाएंगे तो आप देखेंगे कि हमारे पास में बहुत सारी ड्राइव्स होती हैं, C drive, D drive, E drive, F, G, H, further more drives. हम जितने उसमें सेक्शंस बनवाते हैं वो सारे हमें यहाँ पर मिलते हैं। अब उस पर्टिकुलर हर ड्राइव के अंदर कुछ ना कुछ डेटा रहता है, या फोल्डर्स होते हैं, सब फोल्डर्स होते हैं और फाइल्स होती हैं। मान लो हमें सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है यदि, तो जनरली हम क्या करते हैं, सी ड्राइव के अंदर program फाइल्स नाम से एक फोल्डर मेंटेन करके रखते हैं। तो जब भी हम कोई सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो उसका जो भी सेटअप होता है वो हम सी ड्राइव के program फाइल्स के अंदर जा करके स्टोर कर देते हैं एंड वहाँ पर फिर हम उसका सेटअप इंस्टॉल करते हैं। ठीक। दूसरा एग्जाम्पल हो गया कि कोई भी हमारी जनरल ड्राइव्स थी, D E F G H जो भी, वो ड्राइव ले ली। उस ड्राइव के अंदर मान लीजिए कि हमें अपने पर्टिकुलर सब्जेक्ट के कुछ नोट्स बनाते हैं बनाने हैं, तो हमने क्या किया, डी ड्राइव के अंदर मैंने holkar नाम से एक फोल्डर बनाया। उस फोल्डर के अंदर मैंने जो भी मेरा सेक्शन हो उस सेक्शन नाम से एक सब फोल्डर बनाया, let it be M eight. उसके अंदर फिर से एक सब फोल्डर बनाया। इस सब फोल्डर का नाम मैंने वो रखा जिस सब्जेक्ट के मैं नोट्स बना रही हूँ।
ठीक है, तो यहाँ पर मैंने बनाया है computerscience के नोट्स, तो इसलिए मैंने एम एट के अंदर सी एस नाम का एक फोल्डर बना दिया। यदि मुझे और भी सब्जेक्ट के बनाना है तो एम एट के अंदर मैं एक सब फोल्डर मैथ्स का भी बना सकती हूँ, इलेक्ट्रॉनिक्स का बना सकती हूँ, स्टेट्स का डाल सकते हैं, मल्टीपल सब फोल्डर्स। तो अब मैंने सी एस वाले सब फोल्डर के अंदर अपनी फाइल को सेव करवा दिया और मेरी फाइल का नाम था लेसन वन। इसमें मैंने फर्स्ट यूनिट से रिलेटेड कोई भी नोट्स बनाए थे, जो हो सकता है वर्ड की फाइल हो, एक्सेल शीट हो या जो भी पावर पॉइंट हो, तो कुछ भी प्रेजेंटेशन थी या जो भी डॉट डी ओ सी नाम से एक्सटेंशन से फाइल थी, उस फाइल को मैंने इस पर्टिकुलर सब फोल्डर के अंदर सेव करवा दिया। तो ये जो हायरार्की बनी हमारी, डी के अंदर, holkar में, एम एट में, सी एस के अंदर ये मिलेगी फाइल। तो इसको बोलते हैं हम file system. ये हायरार्किकल होता है। ठीक, तो अब ये जो file system था इसके कुछ ड्रॉबैक्स थे, तो इन ड्रॉबैक्स को ओवरकम करने के लिए क्या आया हमारे पास में, D B M S. हालांकि यदि हम file system की बात करें तो अभी भी ये पूरी तरह से बंद नहीं हुआ है यूज़ होना। हम जो अपना पर्सनल computer यूज़ करते हैं उसमें हम file system ही यूज़ करते हैं। File system की सबसे बड़ी मेन ड्रॉबैक ये रहती है कि वो फाइल्स को हम शेयरेबल मोड में नहीं डाल सकते हैं, और यदि शेयरेबल मोड में डाल दिया तो कॉन्करेंसी की प्रॉब्लम आ जाती है उसमें, जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे। वहीं यदि हम D B M S में बात करें तो जो डेटाबेस होता है हमारा वो क्लाइंट सर्वर मॉडल को सपोर्ट करता है। मतलब जो भी डेटाबेस है उसको एक सेंट्रल सर्वर पर रख दिया और अब क्या किया, कोई भी क्लाइंट वहाँ पर से अपने से जुड़ी हुई जो भी इंफॉर्मेशन उसको लेना है, और यदि उसको परमिशन दी हुई है कि वो उस इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर सकता है तो वो उस डेटाबेस में से वो पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन एक्सेस कर पाएगा। यदि हम इसके एग्जाम्पल की बात करें तो जो आपकी फेसबुक होती है वो भी अपना डेटाबेस मेंटेन करके रखती है। अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, जितनी भी आपकी वेबसाइट्स हैं, इनका फ्रंट एंड होता है वो वेबसाइट या फिर एप्लीकेशन, जिसके थ्रू हम कोई भी उसमें से इंफॉर्मेशन रिट्राइव करने की कोशिश करते हैं। वहीं इसका बैक एंड में होती है डेटाबेस, जहाँ पर हमारी इंफॉर्मेशन सेव होती है। जैसे हम फेसबुक का एग्जांपल लें तो फेसबुक ने अपना डेटाबेस मेंटेन किया हुआ है, जहाँ पर वो जितने भी लोग अपने वीडियोस, फोटोज़ डालते हैं वो सारी स्टोर करके रखती है। लेकिन क्या होता है, जब इस यूज़र ने अपना लॉगिन I D password डाला तो उस डेटाबेस में से जो इसने सेव की थी इंफॉर्मेशन पर्टिकुलर, वो इन्फॉर्मेशन ये रिट्राइव कर सकता है, एक्सेस कर सकता है। वहीं यदि ये यूज़र कोशिश करे इस वाले यूज़र की इंफॉर्मेशन को एक्सेस करने की, तो वो उसके लिए अलाउड नहीं है। तो ये एक सिक्योरिटी का फीचर है जो हमारे file system में नहीं था, वो हम सब यहाँ पर अभी डिस्कस करेंगे। सो हम कंटिन्यू करते हैं इसके ड्रॉबैक फर्स्ट के साथ, जो है स्पीड।
तो file system में हमें वो स्पीड नहीं मिल पाती जो हमें database management system provide करता है। D B M S हमें फैसिलिटी देता है कि हम डायरेक्ट अपनी क्वेरी दे दें। जैसे यदि हम एक एग्जांपल लें इंडियन रेलवे का, ये हमारा सबसे रियल लाइफ एग्जांपल है D B M S का। तो एक मान लो कि हमारे पास में हम उसकी वेबसाइट पे गए, एक हमारे पास फॉर्म ओपन हुआ, उसमें उसने ट्रेन नंबर पूछ लिया, डेट पूछ लिया, कितने सीट्स चाहिए ये पूछ लिया, एंड then submit button दे दिया। अब हमने जैसे ही सबमिट पर क्लिक किया तो ये क्वेरी जो थी ये कहाँ चली गई, इंडियन रेलवेज़ के पास। वहाँ से उनके पास एक पर्टिकुलर फाइल थी, उस फाइल में उन्होंने सर्चिंग की कि भाई इस तारीख के दिन इस ट्रेन नंबर में कितने सीट्स अवेलेबल हैं, तो इसका आंसर डायरेक्टली उन्होंने आपको जल्दी से प्रोवाइड कर दिया और सिर्फ उतना ही प्रोवाइड किया जितनी हमने यहाँ पर अपनी रिक्वेस्ट में क्वेरी की थी। वहीं यदि हम file system की बात करें तो इसमें जब भी हमें कुछ चीज़ सर्च करना होगी तो हमको पूरी फाइल तक जाना पड़ेगा सबसे पहले, और जैसे ही हम उसमें जाएंगे तो पूरी फाइल हमारे पास लोड होकर के आएगी और फिर हम उस फाइल में सर्च करेंगे उस पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन को। तो जब पूरी फाइल आई और उसमें सर्च कर रहे हो तो उसमें आपके पास ज़्यादा टाइम लगेगा। वहीं ये जब आपने क्वेरी भेजी तो ये सर्च ही वही रिजल्ट करके लाएगा जो हमारी रिक्वायरमेंट है। तो यहाँ पर जो है स्पीड की यदि हम बात करें, एफिशिएंसी की बात करें यदि, तो D B M S में एफिशिएंसी काफ़ी अच्छी हो जाती है। नेक्स्ट हम बात करें सिक्योरिटी की, तो file system हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं करता है। जनरली आपने देखा होगा कि हम computer में जैसे ही स्टार्टिंग में पासवर्ड डालते हैं सिस्टम ऑन होने पर, उसके बाद सिस्टम हमारे लिए पूरा ओपन हो जाता है। हम किसी भी ड्राइव में जा सकते हैं और किसी भी फाइल को ओपन कर सकते हैं। तो ये ड्रॉबैक था किसका, file system का। ये हमारे पास सिक्योरिटी नहीं थी, लेकिन ये सिक्योरिटी हमें D B M S ने प्रोवाइड की। जैसे हमने अभी एग्जांपल लिया फेसबुक का, तो इसमें सिक्योरिटी आई कि आपने अपना लॉगिन I D password डाला है तो डेटाबेस में आपको उतना ही पोर्शन दिखाई देगा जितने के लिए आप एलिजिबल हो। आपको किसी दूसरे का जो आपका फ्रेंड नहीं है और यदि उसने अपनी चीज़ें हाइड कर रखी हैं, उस पर कुछ प्रोटोकॉल्स लगा रखे हैं, प्राइवेसी लगा रखी है, तो आप उसके डेटा को एक्सेस नहीं कर पाएंगे। तो ये सिक्योरिटी हो गई। इस यूज़र ने जो अपने था डेटा वो एक्सेस कर सकता है लेकिन बाकी का नहीं। वहीं ये जो यूज़र है ये लॉगिन आईडी पासवर्ड डालने के बाद ऑथेंटिकेशन हो जाएगा इसका, उसके बाद ये अपने से रिलेटेड डेटा जो इसने सेव किया था उसको ईजीली देख सकता है, डिलीट कर सकता है, जो भी अपडेशंस करने हों वो ये कर सकता है। तो ये चीज़ आ गई सिक्योरिटी। Next is कॉन्करेंसी। कॉन्करेंसी में भी हम एग्जाम्पल ले सकते हैं हमारे इंडियन रेलवे का। यदि मान लो जब आप अपने टिकट की बुकिंग करवाने जाते हैं तो इंडियन रेलवे में इतनी सारी ट्रेन्स चलती हैं, इतने सारे पैसेंजर्स उसमें ट्रेवल करते हैं कि जब हम अपने टिकट की बुकिंग करा रहे होते हैं तो कई बार बहुत सारे लोग सेम टाइम पे उसकी वेबसाइट को एक्सेस कर रहे होते हैं और वो भी टिकट की बुकिंग करा रहे होते हैं। तो यहाँ पर D B M S कुछ प्रोटोकॉल्स प्रोवाइड करता है जिसके कारण क्या होता है, कॉन्करेंट डेटा एक्सेस होने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। यदि पहले हंड्रेड सीट्स थी और जब हम उसको एक्सेस करने गए तब तक पांच लोगों ने सीट्स बुक करवा ली, तो अब हमें अवेलेबिलिटी नाइन्टी फाइव दिखेगी। ऐसा नहीं होगा कि वो अभी भी हंड्रेड दिखाई दे, रियल टाइम में वर्क करती है। Then अगर हमने अपना टिकट बुक करा लिया तो अब वो नाइन्टी फाइव से अपडेट होकर के नाइन्टी फोर आ जाएगी। तो ये है कॉन्करेंसी। कॉन्करेंसी के साथ में इंटीग्रिटी मेंटेन करना कि भले ही उसको बहुत सारे लोग एक्सेस कर रहे हैं, लेकिन हर बार जब सीट बुक होती गई तो वो सीट को वो अलग करते जाए। वो सीट ऐसा ना हो कि अगर पांच लोगों ने बुक कर ली उसके बाद में भी वो सौ की सीट्स अवेलेबल बता रहा है और फिर लोग सीट अवेले उस अवेलेबल सीट को समझ के उसको बुक कर लें, बाद में फिर उनको ट्रैवल के टाइम प्रॉब्लम हो। तो इसको ओवरकम करने के लिए ये प्रॉब्लम किस में थी, हमारे file system में, उसमें कॉन्करेंट एक्सेस नहीं था। नेक्स्ट आती है रिडंडेंसी। रिडंडेंसी को हम सिंपल वे में बोल सकते हैं डुप्लीकेशन। तो डुप्लीकेशन की यदि बात करें तो डुप्लीकेशन के केस में कई बार क्या होता है कि जैसे मान लीजिए स्टूडेंट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है, तो अब स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन हो गई roll number, name, address, phone number, age, marks, बहुत सारी चीज़ें। तो ये सारी कहाँ पर स्टोर होगी? ये आपके एग्जाम डिपार्टमेंट में स्टोर होगी क्योंकि आपकी मार्कशीट बनानी है। ये आप जितने कॉम्बिनेशन है आपके सब्जेक्ट के वो सारी जगह पर स्टोर हो सकती है उन सारे डिपार्टमेंट्स में। पर अब क्या होगा, सेम चीज़ जो थी आपकी वो हर डिपार्टमेंट में अगर स्टोर होती है तो इसको बोलते हैं डुप्लीकेशन। ये जो चीज़ें सब जगह एक जगह लिखी थी वही बार बार से आपको, अगर आपके पास चार सब्जेक्ट हैं, पांच सब्जेक्ट हैं, तो पांच डिपार्टमेंट में वो चीज़ डुप्लीकेट हो रही है, उतनी मेमोरी हमारी वेस्ट हो रही है। या फिर अगर हम कहें कि कभी आपका एड्रेस चेंज हो गया तो आपको पांच डिपार्टमेंट में जाना पड़ेगा और उनको इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि मेरा जो एड्रेस है उसको अपडेट कर दीजिए। ठीक है, तो ये एक प्रॉब्लम थी जिसको रिडंडेंसी बोल रहे हैं। ये किसमें थी? अगेन file system में। जब हम D B M S की बात करेंगे तो उसमें भी इसको काफ़ी हद तक मिनिमाइज किया जाता है। जैसे यदि हम एग्जाम्पल ले लें कि कोई जनरल ऑफिस है या फिर हमारा एग्जाम डिपार्टमेंट है। अब ये जो इन्फॉर्मेशन थी स्टार्टिंग की, roll number, name, address, phone number, age, date of birth और भी बहुत सारी डिटेल्स, ये सारी हमने कहाँ सेव करवा दी? एग्जाम डिपार्टमेंट में। अब जो हमारे बाकी के डिपार्टमेंट्स हैं उसमें क्या है हमारे पास, स्टूडेंट का रोल नंबर और उसने कितने मार्क्स गेन किए हैं पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, उसकी डिटेल्स।
और बाकी की डिटेल्स हम डिपार्टमेंट्स में स्टोर नहीं करवाएंगे। तो उस केस में क्या होगा, इतना डाटा आपको बार बार सेव करने से बच गया। यदि बच्चे का एड्रेस या फ़ोन नंबर कुछ चेंज हुआ तो वो सिर्फ सीधा कहाँ जाएगा, उस जनरल ऑफिस या फिर एग्जाम डिपार्टमेंट में, और उस एक जगह जाके इन्फॉर्म कर देगा कि मेरे मेरा जो एड्रेस है वो अपडेट करना है, उसमें कुछ चेंजेस आ गए। तो सिर्फ एक जगह पर एड्रेस चेंज करने से क्या होगा, आप किसी भी डिपार्टमेंट में से यदि कुछ इन्फॉर्मेशन जा रही है या वो वहाँ से डेटा एक्सेस करेंगे तो उनको अपडेटेड एड्रेस मिलेगा। ठीक है। दूसरी चीज़, यहाँ पर इस डिपार्टमेंट को क्या स्टोर करना है, रोल नंबर और मार्क्स। अब मार्क्स तो आपको समझ में आ रहा होगा कि उस हर डिपार्टमेंट के मार्क्स अलग अलग है, इसलिए हम ये सेव कर रहे हैं। पर हम रोल नंबर क्यों सेव करवा रहे हैं, क्योंकि रोल नंबर जो है आपका यूनिक होता है। नेम्स तो कई बार रिडंडेंट हो जाते हैं, डुप्लीकेट नेम्स, सरनेम भी सेम हो जाते हैं कई बार। तो यहाँ पर क्या होगा कि जो आपके रोल नंबर है, रोल नंबर के साथ जब मार्क्स आपके सेव होंगे तो वो आपके ही रिजल्ट में ऐड होंगे, कहीं किसी और किसी और के नेम के आगे नहीं जाएंगे। तो इसको बोलते हैं रोल नंबर को प्राइमरी की, जो हम आगे जब कीज पढ़ेंगे D B M S में तो उसमें आपको समझ में आएगा। D B M S एक जनरली थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, लेकिन उसमें आगे एस क्यू एल की क्वेरीज देखेंगे हम, और जब हम रियल लाइफ एग्जाम्पल्स लेंगे तो हमें काफ़ी हद तक चीज़ें समझ में आती जाएंगी। फिर भी यदि आपको इस वीडियो में कोई डाउट आता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और यहाँ तक यदि आपको चीज़ें समझ में आई हों तो do like, share and subscribe my channel, और अपनी ऑनलाइन लर्निंग की प्रोसेस को कंटिन्यू रखें। ठीक है, thank you.